हेलो दोस्तों, good morning. Sumit studio blog में आपका स्वागत है और आज मैं आपके लिए <laughs> लेकर के आया हूँ एक एक ये बिच्छू लेकर के आया हूँ, बिच्छू। बिच्छू को आपको दिखाना है। देखिए, बिच्छू जो है बहुत ही खतरनाक होता है। तो ये जो बिच्छू है, ये कई कलर के होते हैं और इसका कलर जो है अभी आप देखिए, रेड कलर के भी होते हैं, ब्लू कलर के भी होते हैं। बहुत ही खतरनाक होता है बिच्छू। ये अभी यहाँ पर दिखा है और ये अपनी एक जगह ढूंढ रहा है छुपने के लिए और इसको अभी हम ना पकड़ करके वातानुकूलित जगह पर इसको छोड़ेंगे। बिच्छू जो है, इसका जो जहर होता है ना, पीछे जो डंक मारता है, उसके, उस डंक के जैसे किसी को लग जाए तो बहुत ही जहरीला होता है। जहरीला मतलब बहुत ही बुरा हाल कर देता है, चौबीस घंटे तक इसका असर होता है। तो और ये देखिए यहाँ पर ये छुपने की पूरी कोशिश कर रहा है। देखिए इसको अब जो है पकड़ करके ना इसको किसी अनुकूलित वातावरण में छोड़ के आना होगा। तो चलिए इसको एक बार मैं आपको और दिखा दूं इसको अच्छी तरीके से, थोड़ा सा बाहर निकाल के इसको और दिखा देते हैं। छुपने की कोशिश कर रहा है ये, देख लीजिए आप, बिच्छू। ये देखिए बिच्छू का जो ये पीछे का जो हिस्सा होता है ना, ये मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ लकड़ी की सहायता से। यहाँ पर जो ये हिस्सा है, ये वाला हिस्सा, ये ये वाला जो डंक है ना इसका बिच्छू का, ये लगता है बुरी तरीके से। और किसी को ये लग गया तो फिर चौबीस घंटे तक इसका असर होता है, बहुत ख़तरनाक। और ये जो है एक अपनी जगह ढूंढ रहा है, कहीं जा कर के छुपने की जगह मिल जाए इसको। मैं आपको और पास से दिखा देता हूँ इसको, ये देखिए। Thank you so much video को देखने के लिए और बिच्छू को देखने के लिए। और इसको जो है ना, मैं आपको, हम किसी भी जीव जंतु को जो है ना ख़त्म नहीं करते बिल्कुल भी। जैसे कुछ लोग सांप को देख करके ख़त्म कर दिया जाता है, या किसी भी जीव जंतु को बिल्कुल भी ख़त्म नहीं करना चाहिए। और ये देखिए कहाँ गया, ये है। तो इसको जो है अभी इसके अनुकूलित वातावरण पर इसको पकड़ के अभी छोड़ करके आएंगे। ये देखिए, किसी की भी जो है ना जान नहीं लेना चाहिए बिल्कुल भी। तो इसको हम ज़्यादा तंग नहीं करेंगे, इसको डर भी लग रहा है, तो इसको ना फटाफट छोड़ करके आते हैं।